बच्चो अभी हम इंग्लीज पढ़ेंगे इंग्लीज बुक का पेज़ नबर ट्वेंटिनाई यूज़ेस और दिस दिस कहां यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं आज हे वाला हां डिसकस करेंगे इसके पास एक पेंसिल है इसलिए यहां पर दिस यूज़ हुआ यहां पर दिस इच माई पेंसिल यह मेरा पेंसिल है दिस इच माई हाउस दिस इच माई हाउस यहां पर दिस यूज़ हुआ यह भी पास है जो चीज पास होता है उसमें दिस यूज़ होता है इसके पास है, इसलिए यहां पे भी this use हुआ है, this is my house, this is my house, this is a table, this is a table, this is a table, दिखो, यह table भी इसके पास है, इहां पे भी this use हुआ है, this is a craft, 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 दिखो, यह brush है, यह भी इसके पास है, इसलिए यहां पे भी this use हुआ है, जो चीज पास होता है, उसमें पहले this use होता है, जैसे यहां पे भी सारा में, देखो, this use हुआ है, this is my pencil, this is my house, this is a table, this is a craft, this is a brush, this is my pencil, यहां पे देखो बच्चो, m, y, my लगा है, क्योंकि यह पेंसिल इसका है, इसलिए यहां पे, m, y, my लगा, this is my pencil, यह मेरा pencil है, this is my house, यहां पे my pencil है, क्योंकि यह इसका घर है, इसलिए यहां पे भी this is my house, this is a table, यहां पे a usual, यहां पे my pencil हो, a, this is a table, यह एक टेबल है, इसलिए यहां पे this is a table, a table है, a table, यहां पर बिए लगा है यही क्राप है क्योंकि यह एक है यह एक ठोः है यहां पर बिए यह यूच हुआ है यह मेरा भास है This is a brush, यह एक brush है, This is my pencil, This is my house, This is a table, This is a crop, This is a brush, यह वाला को reading करना है, 10 times.